लड़की के माइयो के सजा दिलो।
कहीं ना कहीं वो फंसैले बड़ी।
हाँ उ उहे सब फंसौले बारी बियाह उहे करौली बेटी बना के उहे लेली सब उहे कैली आ ले आवत रहली ले जात रहली ले आवत रहली।
हम्म। सर आप पे आरोप भी लग रहा है कि आपने इस परिवार के साथ नाइंसाफ़ी किया है, आप ऐसा खबर चला दिए कि गिरफ्तार हो गए, क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, मेरे पे आरोप जिनको पूरी जानकारी नहीं है वही लोग लगा रहे हैं और इसमें मेरी क्या गलती है?
हम्म।
महेंद्र पांडे ने गलती किया था, मैं सच्चाई जो था सामने लाया, महेंद्र पांडे अंदर चला गया जेल में, उसके बाद इस समय परिवार को भुगतना पड़ रहा है। सही तरीके से जांच हो तो सब लड़की के माँ की गलतियाँ निकलेगी, पैसे की लालच में जो भी।
हाँ हाँ बाबू। हाँ।
सबसे बड़ी गलती हो गया कि 11 साल की लड़की है, बच्ची है, इसीलिए महेंद्र पांडे इसमें फंस गए
बा हाँ
हम्म।
और उसके साथ तो उसको कुछ करना नहीं चाहिए।
सही के बाबू।
और शादी भी, मैं तो पहले आया था तो पहले यही जाना कि ये लोग दोनों शादी किए हैं।
हम्म। हम्म, आप सिंदूर भी दिखाए थे वीडियो में।
हाँ, बस शादी किए हैं। और मैं मेरे दिमाग में यही उस समय चला था कि महेंद्र पांडे का उम्र अगर ज़्यादा है तो छोटी बच्ची के साथ अभी कुछ किया नहीं होगा, इंतज़ार इंतज़ार कर किया होगा कि ये बड़ी हो जाएगी तब कुछ करेंगे।
हम्म।
लेकिन दूसरे दिन मुझे पता चला, उसका फ़ोटो मेरे पास आया, सुहाग रात का ले गया था, होटल में रहा, तब ये सब तो पूरा गलत था।
हम्म। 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 अभी फिलहाल सजा करने वाले तो सलाखों के पीछे, लेकिन जी
उनका माइयो के सजा होखे के चाही।
लड़की के माई के
हाँ लड़की के माइयो के सजा दिलो।
कहीं ना कहीं वो फंसैले बड़ी।
हाँ उ उहे सब फंसौले बारी बियाह उहे करौली बेटी बना के उहे लेली सब उहे कैली आ ले आवत रहली ले जात रहली ले आवत रहली ले जात रहली।
हम्म। हम्म।
अहाँ जान बूझ के फंसा के रहली हमरा के भोर भाट के बुड़बक जान के हमरा के अथी कैले बारी हमरा पति के फंसौले बारी जानी।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ हम इहे जो है इहे कहते जे उनकरो सजा होखे के चाही उनका माइयो के सजा मिले के चाही। हाँ।
देखिए महेंद्र पांडे की पत्नी है जो कि बता रही हैं कि इस मैटर में बस अकेले महेंद्र पांडे दोषी नहीं है, यानी कि इनके पति दोषी नहीं है, कहीं ना कहीं उस लड़की की माँ भी दोषी है, क्योंकि वही उस लड़की को लेकर आती थी, यहाँ पे रहती थी, बनाती खाती थी।
हाँ बनाती खात रहली है बनावत रहली।
तो आप मतलब बोलती नहीं थी कि आप अपनी बेटी को क्यों लेकर आ रही हैं?
और हमरो के जौने सिखावे हन तौने करत रहनी है पोल्हा ओल्हा के माने हमरो के रखले रहली हटे भोर भात के। अब उनका खानी हम चालाक नहीं के बाबू बाकी फा फांसे के उनका माइयो के सजा मिले के चाही। हमार पति तो सजा पावता तो हमनी के ज़िंदगी अथी होता खैला बिन मरता हमार बाबू लोग खैला बिन मरता हम बीमार पर पड़ जातानी।
अपील करना चाहता हूँ कि जो भी यहाँ पर आए मदद ज़रूर करें।
हम्म।
आप स्क्रीन पर इनका बैंक ऑफ इंडिया का खाता नंबर है, इनकी माँ का, महेंद्र पांडे की वाइफ का खाता नंबर कोई नहीं है, किसी भी बैंक से वो नहीं जुड़ी है, इनकी माँ का है जो स्क्रीन पर दिख रहा है।
हम्म। हम्म।
उस पर जितना आपको मदद करना चाहे कर सकते हैं कि इस परिवार का कुछ मदद मिल जाए, जीविका चल सके, दो बच्चों का पालन पोषण सही तरीके से हो सके।
हम्म।
इहे इहे बच्चा इहे बड़ हवे एकरा से छोट एकरा से छोट छोटका हवे केनियो भइल होखे इहे बड़ बावे।
हम्म। हम्म।
बारह वर्ष बियाह भइला भइल दस बरिस के ई बावे।
अच्छा।
देखी बाबू केहू ना कहाँ चलतावे ना कुछु नइखे चलत बाबू।
तो अभी परिवार के खर्चा उर्चा कैसे हाँ।
पानी पी के चाह पी के आदमी दिन काटता भगवान पर बाड़े।
और यहाँ पे मौजूद है वही अ, सर जी जिन्होंने खबर बनाई थी कि महेंद्र पांडे ने 11 साल की बच्ची के साथ ऐसा किया। उसके बाद तमाम पुलिस कार्रवाई हुआ और आज महेंद्र पांडे जेल में। सर आप पे आरोप भी लग रहा है कि आपने इस परिवार के साथ नाइंसाफ़ी किया है, आप ऐसा खबर चला दिए कि गिरफ्तार हो गए, क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, मेरे पे आरोप जिनको पूरी जानकारी नहीं है वही लोग लगा रहे हैं और इसमें मेरी क्या गलती है?
हम्म।
महेंद्र पांडे ने गलती किया था, मैं सच्चाई जो था सामने लाया, महेंद्र पांडे अंदर चला गया जेल में। उसके बाद इस समय परिवार को भुगतना पड़ रहा है। लेकिन किसी से भी यही कहना चाहूँगा कि यहाँ पर जो भी आ रहा है इस परिवार का मदद करने की कोशिश करें, क्योंकि इस मामले में परिवार का कोई भी दोष नहीं है। जो भी करना था महेंद्र पांडे ने खुद किया था, किसी के बहकावे में आए या जो कुछ भी करे वही गलती किया था।
हम्म। हम्म।
भुगतना परिवार को पड़ रहा है। दो दो बच्चे हैं, बीवी है, एक माँ है। माँ का तो रो रो कर बुरा हाल हो चुका है, बीवी इस समय कहीं और लेटी है।
बिल्कुल।
एक एक बेटा है और यहाँ पर पड़ा है, एक और बेटा है, पता ना कहीं और गया है। माँ भी नहीं देख पा रही है, उसका भी सुध बुध नहीं है इस समय।
लड़की की उम्र कम थी इसके वजह से महेंद्र पांडे फंसे और अदरवाइज ऐसा कुछ नहीं होता।
हम्म, सही बात है, अगर लड़की की उम्र 18 प्लस होती तो कोई फंसता ही नहीं महेंद्र पांडे इसमें।
हम्म।
एक 11 साल की बच्ची थी, बच्ची को मतलब सम्मोहित दिमाग को जिधर घुमाया जाता है छोटी बच्ची को उधर घूम जाता है। महेंद्र पांडे के द्वारा यही इसमें किया गया था।
जी।
अब जो मज़ा लड़कियों को 20 साल के बाद मिलता है वो बचपन में ही मिल गया था, तो लड़की इस समय महेंद्र महेंद्र उसी के लिए कर रही है।
हम्म।
अब देखते हैं आगे तो कोर्ट फैसला करेगा कि महेंद्र पांडे का परिवार वाले भी बोल रहे हैं कि दबंग बाबू आप ही फंसा दिए, इसमें मैं क्या फंसा दिया, आपका बेटा खुद गलती किया था, खुद फंसा है, खुद अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारा था, इसमें मेरा कुछ दोष नहीं है।
ये बताइए, आपने आवाज़ उठाया, आज वो जेल में है, सलाखों के पीछे हैं, परिवार बिल्कुल बिखरा हुआ है, आपकी ओर से क्या कुछ मदद होगा या मदद हुआ है अभी तक, ये बताइए ऑन कैमरा।
अब मेरे पास से यही चावल दाल वगैरह लेकर आया हूँ और आगे भी लेकर आता रहूँगा।
हम्म।
माँ जी से मैं बोला हूँ, पहले भी बोला था कि मैं मदद करता रहूँगा।
हम्म।
ए, मैं मुझे लेट हो गया, मैं यहाँ पर आता ही नहीं हूँ, वीडियो बनाने के लिए इधर उधर दौड़ते रहता हूँ अपना न्यूज़ कवर करने के लिए।
हम्म।
तो माँ जी कई लोगों से बोल दी थी कि वो दाढ़ी वाले बोले थे लाने के लिए, लाए नहीं, तो लोगों ने मुझसे बोला तो आज लेकर आया हूँ, जितना हो सका फिर चार पाँच दस दिन बाद और लेकर, मतलब ऐसा मदद करता रहूँगा।
लोगों से अब क्या अपील करेंगे, क्योंकि जो होना था वो तो हो गया, अभी क्या?
लोगों लोगों से यही अपील करना चाहता हूँ कि जो भी यहाँ पर आए मदद ज़रूर करें।
हम्म।
आप स्क्रीन पर इनका बैंक ऑफ इंडिया का खाता नंबर है इनकी माँ का, महेंद्र पांडे की वाइफ का खाता नंबर कोई नहीं है, किसी भी बैंक से वो नहीं जुड़ी है, इनकी माँ का है जो स्क्रीन पर दिख रहा है।
हम्म। हम्म।
उस पर जितना आपको मदद करना चाहे कर सकते हैं कि इस परिवार का कुछ मदद मिल जाए, जीविका चल सके, दो बच्चों का पालन पोषण सही तरीके से हो सके।
हम्म।
जब जनता चाहेगी तभी हो सकेगा।
बिल्कुल।
हम्म।
हाँ, क्योंकि जो गलती किए थे उसका परिवार सजा क्यों भुगते हैं? हम्म।
हम्म, परिवार को क्यों भुगते, ये बात सही है। महेंद्र पांडे गलती किया था, परिवार क्यों भुगते। लेकिन यहाँ पर कई रिपोर्टर आ रहे हैं इस समय, दूर दूर से आ रहे हैं, वीडियो बना रहे हैं, तो ये रिपोर्टर के एंटी में ही बना रहे हैं, दबंग के एंटी में ही बना रहे हैं, लेकिन परिवार का मदद के बारे में कोई बातें यहाँ पर नहीं कर रहा है।
हम्म।
करना चाहिए मदद, खुद करना चाहिए, या लोगों से अगर सोशल मीडिया जुड़े हैं, लोग आपसे जुड़े हैं तो उन लोगों से मदद करवाना चाहिए। लोग भी ऐसे देखने वाले हैं जो एक बार आप डाल देंगे तो खुद पैसा डालने लगते हैं, बहुत सारा मदद मिलता है।
बिल्कुल, हम यहाँ पे अकाउंट नंबर डाल देंगे ये माता जी का। माता जी आपका अकाउंट नंबर चालू है ना? हाँ,
हाँ बाबू चालू बा।
चलिए, तो आपका अकाउंट नंबर हम यहाँ पे डाल देंगे, स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा होगा, उस पर आप इस परिवार का मदद कर सकते हैं। सर, जब आप पहले दिन आए थे, इस खबर को कवरेज के खबर को जब आपने चलाया, आपको देखने के बाद क्या लगा? अगर महेंद्र पांडे का परिवार या माता या जो भी भाई या पत्नी पहले से इस मामले को लेकर अगर गंभीरता से देखा होता तो आज ये हादसा नहीं होता।
माँ तो बोल ही रही है, महेंद्र पांडे का भाई भी बोल रहा है, माँ भी बोल रही है कि हम लोग कई बार रोके भी थे कि उस लड़की के चक्कर में मत पड़ो।
अच्छा।
महेंद्र पांडे उसके घर जाता था और वो भी यहाँ पर कभी-कभी आ जाती थी।
हम्म।
एक हाँ ना, हाँ।
ना कभी ना बाबू कभी ना।
हम्म।
रोज उ आवत रहली है पैदल।
हम्म।
वही तीन गो बच्चा लेके मऊ लड़की तो ई रहते रहलस है।
हम्म।
तीन महीना से रहल न कौनो हाला ना। आ रोज आवत रहल से ओकर माई।
हम्म।
आ रोज बनाई खियाई कुल करिहे सन आ फिर सांझी का चल जाई। बाप तो पियक्कड़ ना।
अगर इस मामले में सही तरीके से जांच हो तो सब लड़की के माँ की गलतियाँ निकलेगी।
हाँ हाँ बाबू।
पैसे की लालच में जो भी करना था किए।
हाँ सब सब कर
आपको भी यही लगता है कहीं ना कहीं लड़की की माँ इसमें बहुत बड़ा खेल खेली है?
हम्म, वो मैं दिखाया था उसमें, लेकिन उस पर कोई ध्यान नहीं दिया।
बाबू देखी।
हम्म।
इसलिए ध्यान नहीं दिया कि सबसे बड़ी गलती हो गया कि 11 साल की लड़की है, बच्ची है, इसीलिए महेंद्र पांडे इसमें फंस गया।
हाँ
हम्म।
और उसके साथ तो उसको कुछ करना नहीं चाहिए।
शादी के बाबू।
और शादी भी, मैं तो पहले आया था तो पहले यही जाना कि ये लोग दोनों शादी किए हैं।
हम्म। हम्म, आप सिंदूर भी दिखाए थे वीडियो में।
हाँ, बस शादी किए हैं। और मैं, मेरे दिमाग में यही उस समय चला था कि महेंद्र पांडे का उम्र अगर ज़्यादा है तो छोटी बच्ची के साथ अभी कुछ किया नहीं होगा, इंतज़ार, इंतज़ार कर किया होगा कि ये बड़ी हो जाएगी तब कुछ करेंगे।
हम्म।
लेकिन दूसरे दिन मुझे पता चला, उसका फोटो मेरे पास आया, सुहाग रात का ले गया था, होटल में रहा, तब ये सब तो पूरा गलत था।
हम्म। हम्म। हम्म।
ना होटल में तो कहाँ ना बाबू।
ले, हो, फोटो रहा है।
दादाजी, दादी,
फोटो भले करे कहले ही से बाकी ना बाबू।
दादी अभी लड़की लेकिन कुछ बोल रही कि हमारे साथ ऐसा ऐसा कुछ ना कुछ हुआ भी है। आप भी खबर देखे होंगे काफ़ी यूट्यूब पे।
हम्म। हम्म किया है महेंद्र पांडे किया था।
जी। हम्म।
अब उतना सब फ़ोटो वायरल हो रहा है अब वो तो जाँच का विषय है।
हाँ ए बाबू ऐसन घटना हम कल
उसकी माँ बच्ची की माँ और महेंद्र पांडे दोनों मिलकर बच्ची की लाइफ इस समय बर्बाद कर दिए हैं।
सुनी महेंद्र पांडे ना हम कल हम
अच्छा छोड़ी आई आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा स्क्रीन पर जो नंबर है उस पर ज़्यादा से ज़्यादा मदद करने की कोशिश करें।
क्या
यहाँ पर जो माँ का यहाँ पर अकाउंट नंबर है मैं आप लोगों से साझा कर दे रहा हूँ।
जी।
अकाउंट नंबर है four six seven nine one zero one one zero zero one zero four seven zero. और जो इनका नाम है पवन कुमारी देवी है। और जो आईएफसी कोड है B K I D triple zero four six seven nine इस पर सेंड करें जितना मदद हो सके आप करें।
चलिए आपके
बैंक ऑफ़ इंडिया है।
चलिए माता जी इस खाते में पैसा आएगा और हम लोग चाहेंगे कि जितने भी लोग आपको सपोर्ट करें पैसे से या जैसे भी, आप अपने इस परिवार का जब तक वो आते नहीं तब तक खर्चा चलाइए। बाकी हम लोग से जितना होगा हम लोग हमेशा मदद करने के लिए तैयार हैं। लेकिन फ़िलहाल सज़ा करने वाले तो सलाखों के पीछे, लेकिन जी।
उनका माइयो के सजा होखे के चाही।
लड़की के माई के
हाँ उस लड़की के माइयो के सजा दिलो।
कहीं ना कहीं वो फंसैले बड़ी।
हाँ उ उहे सब फंसौले बारी बियाह उहे करौली बेटी बना के उहे लेली सब उहे कैली आ ले आवत रहली है ले जात रहली है ले आवत रहली है ले जात रहली है।
हम्म। हम्म।
अहाँ जान बूझ के फंसा देली है हमरा के भोर भाट के बुड़बक जान के हमरा के अथी कैले बारी हमरा पति के फंसौले बारी जानी।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ हम इहे जो है इहे कहते जे उनकरो सजा होखे के चाही उनका माइयो के सजा मिले के चाही। हाँ।
देखिए महेंद्र पांडे की पत्नी है जो कि बता रही हैं कि इस मैटर में बस अकेले महेंद्र पांडे दोषी नहीं है, यानी कि इनके पति दोषी नहीं है, कहीं ना कहीं उस लड़की की माँ भी दोषी है, क्योंकि वही उस लड़की को लेकर आती थी, यहाँ पे रहती थी, बनाती खाती थी।
हाँ बनाती खात रहली है बनावत रहली है।
तो आप मतलब बोलती नहीं थी कि आप अपनी बेटी को क्यों लेकर आ रही हैं?
और हमरो के जौने सिखाई हन तौने करत रहनी है पोल्हा ओल्हा के माने हमरो के रखले रहली हटे भोर भात के। अब उनका खानी हम चालाक नइखी बाबू बाकी फा फांसे के उनकर माइयो के सजा मिले के चाही। हमार पति त सजा पावता तो हमनी के जिंदगी अथी होता खइला बिन मरता हमार बाबू लोग खइला बिन मरता हम बीमार पर पड़ जातानी।
चलिए आप बीमार
उहे एगो कमनिहारे बानी आ केहू अब नइखे साथ देवे वाला केहू मदद करे वाला नइखे।
बिल्कुल।
केहू रुपया पैसा नइखे जो हम छोड़ा के ले आएम अपना अथी से। बाकी रउए लोग से हम दया मांगतानी जे हमरा पति के छोड़ दिलो।
चलिए
हाँ हम इहे वकील से आ सरकार के तरफ से मांगतानी दया दया करतानी
चलिए अब आगे क्या होगा ये कानून फैसला लेगा। बाकी यहाँ पे मैं हाँ।
जे हमरा पति के छोड़ दिलो। हाँ हुनकर माई के बहुत गलती बारी उ सब उनकर माई गलती कइले बारी।
हम्म।
हमार पति के भोर भार के दिमाग उमाग क के अथी क के खिया पिया के माने मती अथी कऽ के घुमा के हमरा पति के फंसौले बाड़ी उहे।
चलिए अब आगे हम बताएं आपको कि आ, इस परिवार का स्थिति बिल्कुल यहाँ पे ख़राब है और यहाँ पे लगातार महेंद्र पांडे की पत्नी है जो रो रो कर मतलब इनका बिल्कुल बुरा हाल हो गया है और इनकी तबीयत भी काफ़ी नाजुक बनी हुई है और लगातार ये कह रही हैं कि हमारे पति को आप लोग छुड़वा दीजिए और कहीं ना कहीं लड़की की माँ भी इसमें दोषी है। बाकी यहाँ पे अब हम यही बात करना चाहेंगे कि परिवार की स्थिति बिल्कुल ख़राब है। हमने यहाँ पे यहाँ पर दिखा दिया कि उनकी पत्नी का हालत ख़राब है, यहाँ पे बच्चा का हालत ख़राब है, यहाँ पे बूढ़ी माँ बिल्कुल रो रही है। और यहाँ पे सर जी ही बोले कि अकाउंट नंबर में आप लोग मदद कीजिए और जितना हो सका सर ने मदद किया, फिर आगे भी मदद करने का आश्वासन दिया अपने चैनल के माध्यम से। आप सभी लोग जितने लोग देख रहे हैं, हम यही कहना चाहेंगे कि इस परिवार को आप लोग मदद कीजिए। अब आगे न्याय क्या होगा ये कानून देखेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।